हेलो स्टूडेंट, आज हम आपकी प्लेफुल एक्टिविटी बुक से फाइंड आउट करेंगे। तो देखिए बच्चों क्या लिखा हुआ है, find and circle the word that will take a before it. मतलब हमें ऐसे शब्दों को ढूंढना है, ऐसे वर्ड को ढूंढना है जिसमें हम ए का यूज़ कर सकते हैं। तो बच्चों ए का यूज़ कहाँ होता है? कॉन्सोनेंट में। तो देखिए बच्चों पहले क्या लिखा हुआ है, सी ए टी कैट। तो ये सी क्या है? कॉन्सोनेंट है, तो हम इस पे सर्कल लगा देंगे। उसके बाद क्या लिखा हुआ है, पी ओ टी पॉट। तो पॉट का पी भी कॉन्सोनेंट है, तो हम इस पे भी सर्कल लगा देंगे। अब उसके बाद ए एक्स ई एक्स, तो यहाँ क्या है, ए, ए तो वॉवेल का है, तो हम इस पे सर्कल नहीं लगा सकते। उसके बाद क्या लिखा है, इंजन। इंजन का ई भी वॉवेल का है, तो हम इस पे भी सर्कल नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें कॉन्सोनेंट पर ए लगाना है। अब देखिए बच्चों क्या लिखा हुआ है, D O double L doll. तो डी क्या है, कॉन्सोनेंट, तो हम इस पे सर्कल लगा देंगे। अब उसके बाद क्या लिखा है, हट। तो हट का जो एच है वो भी कॉन्सोनेंट है, तो हम इस पे भी सर्कल लगा देंगे। अब उसके बाद देखिए बच्चों क्या लिखा हुआ है, find and circle the word that will take N before it. मतलब अब हमें क्या करना है, इसमें एन वाले शब्द ढूंढने हैं, मतलब जिनमें हम एन का यूज़ कर सकते हैं। और एन का यूज़ कहाँ होता है बच्चों, वॉवेल में। तो वॉवेल कौन कौन से, देखिए I N के इंक, इंक का जो आई है वो वॉवेल है, तो हम इस पर भी सर्कल लगा देंगे। अब उसके बाद क्या है, orange, O R A N G E orange. Orange का जो ओ है वो भी वॉवेल है, तो हम इस पे भी सर्कल लगा देंगे। उसके बाद है E, E double G egg, egg है तो एग का जो ई है वो भी वॉवेल में आता है, तो हम इस पे भी सर्कल लगा देंगे। उसके बाद है A double P L E apple, apple का ए भी वॉवेल में आता है, तो हम इस पे भी सर्कल लगा देंगे। अब क्या लिखा हुआ है यहाँ, एम ए टी मैट। तो मैट का जो एम है वो तो नहीं आता है वॉवेल में, तो हम उस पर सर्कल नहीं लगाएंगे क्योंकि हमें एन का यूज़ करना है जहाँ एन आता है। अब उसके बाद देखिए सी यू पी कप, तो सी यू पी कप का जो सी है वो कॉन्सोनेंट में आता है, तो हम वहाँ एन का यूज़ नहीं कर सकते।